हेलो प्यारे विद्यार्थियों, मैं सूरज अमीर सेठ स्वागत करता हूं आपका। और आज हम NIOS special class tenth Hindi medium science में अध्याय आठ अम्ल क्षार और लवण पढ़ने वाले हैं। प्रिय विद्यार्थियों, ये चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि इस चैप्टर में आप जानेंगे अम्लों के बारे में, क्षारकों के बारे में और लवण के बारे में। और इंग्लिश मीडियम का वीडियो भी बहुत जल्द इसी चैनल पे अपलोड होगा। सो ज़्यादा वक्त ना गवाते हुए आइए हम सीखते हैं इसके बारे में। देखिए, सबसे पहले हम इन शब्दों के बारे में जानते हैं। अम्ल क्या होता है, क्षार क्या होता है और लवण क्या होता है। तो एक एक करके जानते हैं। अगर मैं अम्ल की बात करूं तो जनरली अगर मैं बात करूं तो अम्ल खट्टा होता है, जैसे कि नींबू, नींबू का रस हो गया, संतरे का रस हो गया, सिरका हो गया, ये तमाम चीज़ें जो आप देखते हैं वो बात अलग है कि इनमें अलग अलग प्रकार के अम्ल पाए जाते हैं जो अभी आगे आप सीखेंगे। लेकिन अम्लों का जो बेसिक नेचर है वो खट्टा होता है। क्षारकों का जो बेसिक नेचर होता है, जो क्षारक होते हैं वो थोड़े कड़वे होते हैं। कैसे कड़वे होते हैं? कभी नहाते हुए साबुन, साबुन का फेन मुंह में अगर चला गया हो तो कड़वा लग रहा हो। चूना आप देखे होंगे वो कड़वा होता है। इस तरीके से जो क्षार होते हैं वो कड़वे होते हैं। और लवण क्या होता है? तो कहते हैं कि जब अम्ल और क्षार दोनों को मिला देते हैं, जब हम अम्ल और क्षार दोनों को मिला देते हैं तो जो एक नया पदार्थ का निर्माण होता है उसे हम लवण के नाम से जानते हैं। तो ये मैंने मोटे तौर पे एक एक आपको यहाँ केवल अंडरस्टैंड करवाया है, लेकिन ये मैंने वो चीज़ें बताई है जो एक भौतिक दृष्टिकोण से बताया। जैसे कि अब खट्टा है तो कैसे पता करेंगे, तो स्वाद खट्टा है कि मुंह में लेकर पता करेंगे। कड़वा है कैसे पता करेंगे, तो उससे स्वाद से पता करेंगे। लवण है भाई तो ना कड़वा होगा ना खट्टा होगा, तो इस तरह से ना अम्ल होगा वो क्षार, ना क्षार होगा, लवण होगा। लेकिन कुछ चीज़ें और आपको अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी क्योंकि आप केमिस्ट्री के स्टूडेंट हैं, क्योंकि आप साइंस पढ़ रहे हैं। और मैंने हमेशा आपको बोला है एक चीज़ कि बिना इलेक्ट्रॉन के केमिस्ट्री तो पूरी होती ही नहीं है। आप ध्यान से देखिए, पहले चैप्टर से लेकर आखिरी चैप्टर तक भी आप साइंस में जहाँ जहाँ केमिस्ट्री वगैरह आएगा वहाँ वहाँ electron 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 electron, यानी जहाँ ये शब्द आ जाए रासायनिक, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन होता है। मैं अगर आपके Syllabus की बात करूं, बुक तो मेरे पास अभी नहीं अवेलेबल है, लेकिन आपको पीडीएफ जरूर मैंने ले रखा है। तो सबसे पहले आप में ये दिखाया गया है कि अम्ल जो शब्द है, अम्ल क्षार लवण, उसके बारे में परिभाषित किया है और कुछ आम घरेलू अम्ल क्षार लवण के उदाहरण दिया है। तो एक एक करके जान लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, अम्ल का स्वाद खट्टा होता है जबकि जो क्षार होता है वो कड़वा होता है। अम्ल धातुओं के संक्षारक होते हैं। संक्षारक मतलब इसको एसिड कहते हैं। संक्षारक का मतलब होता है कि कुछ प्रबल अम्ल होते हैं, कुछ दुर्बल अम्ल होते हैं, कुछ बहुत स्ट्रांग होता है, कुछ कमजोर होता है। तो जो प्रबल अम्ल होता है, धातु जैसे एल्युमिनियम हो गया, लोहा हो गया, चांदी हो गया, सोना हो गया, इन सब पे क्या करते हैं, तांबा हो गया। संक्षारक का मतलब इसके ऊपर के परत को क्या करते हैं, नष्ट करने का काम करते हैं, इसीलिए हम संक्षारक नेचर करते हैं। इतना ही नहीं, अगर कोई स्ट्रांग यानी प्रबल अम्ल लिया जाए, अभी कैसे डिसाइड करेंगे प्रबल है या कमज़ोर है ये मैं बताऊंगा, लेकिन अगर बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड लिया जाए और आपके स्किन पे कहीं आ जाए तो इवन आपके स्किन भी जल सकता है। इसलिए कहते हैं कि अगर दो ऑप्शन आपको दिया जाता है कि आप पानी को अम्ल में मिलाएंगे या पानी में अम्ल को मिलाएंगे। आई रिपीट, एक बर्तन में अम्ल भरा हुआ है तो क्या उसमें आप पानी मिलाना पसंद करेंगे या एक बर्तन में पानी मिला हुआ है तो ऊपर से आप अम्ल मिलाना पसंद करेंगे। देखिए दोनों कंडीशन की बात करते हैं। अगर जिस बर्तन में अम्ल रखा गया है और वो प्रबल है और उसके ऊपर आप पानी मिलाएंगे तो जब पानी की बूंदें अम्ल के सरफेस पे जाएगी तो जो अम्ल की कुछ बूंदें जंप करेगी, क्योंकि ऊपर से कुछ मिलाते हैं तो नीचे से जंप करता है, और वो जो जंप करेगा, वो जो निकलेगा कुछ बूंदे अम्ल का, वो आपके शरीर के किसी भी भाग पे पड़ेगा तो आपका शरीर जल सकता है। तो इसीलिए हमेशा ये प्रश्न पूछा जाता है और आपको जवाब भी यही देना होता है कि अम्ल जो है वो संक्षारक प्रकृति के होते हैं और वो हमारे त्वचा का नुकसान कर सकते हैं, इसलिए हमेशा पानी में अम्ल को मिलाना चाहिए। और जो आपका क्षार होता है वो फिसलन सहित साबुन वगैरह जैसा हो गया। अच्छा, एक लिटमस के बारे में बात आता है। लिटमस क्या होता है वो भी हम अभी पढ़ लेंगे। लिटमस एक इंडिकेटर होता है। इंडिकेटर मतलब संकेतक होता है। कैसे पता करेंगे कि कौन सा अम्ल है कौन सा क्षार है, इसके लिए हम संकेतों का प्रयोग करते हैं और अलग-अलग संकेत आपको अलग-अलग नाम से पाए जाते हैं। जैसे उन्हीं में से एक संकेत है लिटमस पेपर, और ये लिटमस पेपर जब मैं क्लास सेवेंथ में था तो अपने घर में भी ट्राई किया था मैंने, आप भी ट्राई करेंगे, मैं आपको बताऊंगा। तो अभी ये नीले लिटमस को लाल कर देते हैं और ये लाल लिटमस को नीला कर देते हैं, ये भी हम इसके बारे में जानेंगे। फिर ये है क्षार के साथ अगर मिश्रण पर कम अम्लीय हो जाते हैं, अगर क्षार के साथ आप मिश्रण करेंगे अम्ल को तो अम्ल की प्रॉपर्टी घट जाएगी, और बेसिस बात है कि अगर क्षार के साथ अम्ल को करेंगे तो क्षार वाले की जो प्रॉपर्टी है वो घट जाएगी, और दोनों बराबर मात्रा में लेंगे तो क्या हो जाएगा, लवण का निर्माण हो जाएगा। तो आइए थोड़ा सा इसको समझते हैं और दो दो तीन बातें सीखेंगे। सबसे पहली बात ये कि हमने ये केवल देखा कि भौतिक रूप से खट्टा है तो अम्ल है, कड़वा है तो हर चीज़ को टेस्ट तो नहीं किया जा सकता ना। अब पता चला हर चीज़ को मुंह में टेस्ट कर रहे हैं, हर चीज़ को मुंह में टेस्ट कर रहे हैं, तो ये तो ऐसा भी धोखा भी हो सकता है कि बहुत सारे ऐसे भी पदार्थ होते हैं जो रासायनिक दृष्टिकोण से आपके लिए नुकसान हो सकते हैं, आपके शरीर के लिए नुकसान हो सकते हैं। तो यहाँ पर केमिकली अटैच किया गया है। मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि जितने भी अम्ल होंगे वो H प्लस आयन देंगे। मैं अगेन रिपीट करता हूँ, जितने भी अम्ल होंगे वो H प्लस आयन देंगे और जितने भी क्षार होंगे वो OH माइनस देंगे। अब इसको कैसे होता है तो देखिए, अगर मैं अम्ल के बारे में लिखता हूँ, ये मैंने लिखा अम्ल। अम्ल जब आप अम्ल को जल में घुलाएंगे, जल में डालेंगे तो वो टूट जाता है। तो अम्लों को कुछ उदाहरण लेते हैं, जैसे अम्ल मैं लेता हूँ HCl, इसको बोलते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक क्लोरिक अम्ल। तो जैसे मैंने मान लिया HCl ले लिया, तो HCl ले लिया और इसको आप पानी में डिजोल्व करेंगे तो ये टूट जाएगा कैसे, H प्लस में और Cl माइनस में ब्रेक कर जाएगा। तो कहते हैं आप ध्यान से देखेंगे तो जितने भी अम्ल होंगे वो स्टार्टिंग H होगा, केवल एक अम्ल है C H three C double O H, ठीक। इस अम्ल को आप देखेंगे तो इस अम्ल में H लास्ट में केवल आता है, तो ये ऐसा हो जाता है H प्लस और C H three C double O minus, केवल यही एक अम्ल ऐसा होता है जो इस तरह का आता है। बाकी आप बाकी देख लीजिए H N O three nitric acid, nitric अम्ल देख लीजिए तो ये H प्लस और एन ओ थ्री माइनस में ब्रेक करता है। आप H two S O four देख लीजिए तो H two S O four में आप देखेंगे ये H प्लस और S O four two minus में ब्रेक कर जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि जितने भी अम्ल होंगे जब उसको जल में आप घुलाएंगे तो H प्लस देगा, क्योंकि देखिए यहाँ भी H प्लस आ गया, यहाँ भी H प्लस आ गया, यहाँ भी H प्लस आ गया, यहाँ भी H प्लस आ गया। तो इसी से डिसाइड करते हैं, एक, एक, एक मतलब पहचान इसकी हो गई कि जो H प्लस आयन देगा अपने साथ और एक निगेटिव आयन भी देगा तो वो अम्ल की प्रॉपर्टी में आएगा, अम्ल के गुणधर्म में आएगा। और दूसरी बात ये, जो जितनी ज़्यादा मात्रा में H प्लस देगा वो उतना प्रबल अम्ल होगा। समझ में आ रहा है? जो जितनी ज़्यादा मात्रा में H प्लस देगा वो उतना ज़्यादा प्रबल अम्ल होगा, और जो कम मात्रा में H प्लस देगा वो कमज़ोर यानी दुर्बल अम्ल होगा। तो प्रबल अम्ल और दुर्बल अम्ल के बारे में कैसे हमने डिसाइड किया, तो मैं लिख देता हूँ। अगर मैं यहाँ लिखता हूँ प्रबल अम्ल, मैंने लिखा यहाँ पर प्रबल अम्ल लिखा, तो प्रबल अम्ल का मतलब क्या बोलेंगे, ज़्यादा मात्रा में H प्लस। और अगर मैं दुर्बल अम्ल की बात करूं कि एक कमजोर अम्ल है भाई, तो ये कैसे हो गया, तो ये हो गया कम मात्रा में H प्लस देगा। तो ये तो डिसीजन हो गया। अब कुछ चीज़ें और ज़रा जान लेते हैं। अगर एक बर्तन में हम पानी लेते हैं और उसमें अम्ल को मिलाते हैं तो सवाल ये उठता है क्या वो अम्ल विद्युत का चालन करेगा कि नहीं करेगा। देखिए, अगर आप किसी भी बर्तन में अम्ल को लेते हैं और अम्ल को लेने के बाद आप उसको डिजोल्व करते हैं तो ऑब्वियसली ये अम्ल दो भागों में बढ़ता है, एक प्लस वाला हिस्सा, एक माइनस वाला हिस्सा। और विद्युत को कंडक्ट करने के लिए यानी बैटरी वैटरी जो सेटअप आप लगाएंगे उसको कंडक्ट करने के लिए इलेक्ट्रॉनों की ज़रूरत होती है, फ्री मुक्त इलेक्ट्रॉनों की ज़रूरत होती है जो इन नेगेटिव वालों के पास है। तो इस तरीके से मान के चलिए अगर मैं H two S O four लेता हूँ और H two S O four के बहुत सारे अणु होंगे भाई, एक आप अम्ल जब लेते हैं तो उसके साथ बहुत सारे होंगे। अब उसमें मान के चलिए ऐसे ऐसे मान के चलिए एक एक हज़ार अणु है उसमें जो आपने मिलाया अम्ल में एक हज़ार, मतलब ज़्यादा भी हो सकते हैं, मैं तो छोटा सा ले रहा हूँ केवल कि एक हज़ार अणु है। तो हर अणु दो भागों में बटेगा, H प्लस में, S O four two minus में, यानी कि एस ओ फोर के पास देखिए दो इलेक्ट्रॉन है और ऐसे एक हज़ार हिस्सों की बात करें तो दो हज़ार इलेक्ट्रॉन इसमें पाया गया है, तो वही इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर देंगे। तो इसलिए कहते हैं हम कि जो अम्ल होते हैं वो विद्युत का चालन करते हैं, और जो प्रबल अम्ल होंगे वो बढ़िया विद्युत का सुचालक होगा, जो कमजोर अम्ल होगा वो थोड़ा सा कम होगा विद्युत का सुचालक, लेकिन होगा।
इसके अलावा अगर आप देखेंगे कुछ ऐसे भी हमारे पास आते हैं जिसके अंदर आ, आप देखेंगे, जैसे मान के चलिए C two H five O H, alcohol की बात करते हैं, C two H five O H मैं यहाँ लिख देता हूँ C two H five O H. Ethanol की बात कर लेते हैं, तो जरा एथेनॉल की बात कर लेते हैं। एथेनॉल, आप ये मत समझिएगा कि जो एथेनॉल है इसके पास भी H है तो ये भी विद्युत का सुचालक होगा, नहीं। या आप मान के चलिए ग्लूकोज ले लीजिए, ग्लूकोज का फार्मूला क्या होता है, C six H twelve O six. Glucose ले लीजिए, ग्लूकोज का फार्मूला यही होता है C six H twelve O six. तो क्या लगता है आपको ये विद्युत का चालन करेंगे? नहीं करेंगे, ये भी नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा विद्युत का चालन? इसलिए नहीं करेगा क्योंकि ये H प्लस नहीं देते हैं, जबकि ये जो अम्ल है वो H प्लस देते हैं। तो ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई कि किस तरीके से H प्लस आयन का कॉम्बिनेशन होता है। बाकी वैसे स्वाद में तो खट्टा होता ही होता है वो। अच्छा, अगर मैं क्षार की बात करता हूँ तो अगर मैं क्षार की बात करूँ तो क्षार में जितने होंगे Na, जैसे मैंने लिया N A O H, sodium hydroxide, मैंने ले लिया सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो ये कैसे ब्रेक करेगा, Na प्लस और OH माइनस। मैंने ले लिया MgOH का होल ट्वाइस, तो ये कैसा ब्रेक करेगा, Mg two plus O H minus, magnesium hydroxide. मैंने ले लिया CaOH का होल ट्वाइस, ये कैसा ब्रेक करेगा, Ca two plus O H minus. तो इस तरीके से आप देखेंगे जितने भी क्षार होंगे उनके फार्मूले में आप देखेंगे तो एक चीज़ आपको क्लियर होगा कि इनके फार्मूले में जो है O H, O H minus, O H minus, O H minus होगा और अम्ल में H plus, H plus, H plus होगा। सेम कंडीशन, जो जितना ज़्यादा ओ एच माइनस प्रदान करेगा वो प्रबल क्षार होगा और जो कम मात्रा में ओ एच माइनस प्रदान करेगा वो दुर्बल क्षार होगा। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं, अगर मैं यहाँ लिखता हूँ प्रबल क्षार, प्रबल क्षार कौन होगा, जो ज़्यादा मात्रा में ओ एच माइनस देगा। और अगर मैं दुर्बल क्षार की बात करूं, कौन होगा जी दुर्बल क्षार, तो जो कम मात्रा में ओ एच माइनस क्या करेगा, प्रदान करेगा। मैं लिख देता हूं जलीय विलयन में, कहां प्रदान करेगा, तो जलीय विलयन में, जलीय विलयन में जो ज्यादा मात्रा में देगा। यहां भी ये कहां प्रदान करेगा, तो जलीय विलयन में। जलीय विलयन में अगर बात करें तो इस तरह से होगा। तो हमने देखा कि किस तरीके से ये विद्युत का सुचालक होता है। इस पे भी सवाल उठता है, क्या जब क्षार को जलीय विलयन में आ, मतलब वो घुलाया जाता है तो क्या वो विद्युत का सुचालक होगा, विद्युत को कंडक्ट करेगा? तो बिल्कुल करेगा भाई, क्योंकि जितने ओ एच माइनस आपको दिख रहा है हर किसी के पास एक नेगेटिव चार्ज, और जहां नेगेटिव चार्ज मतलब इलेक्ट्रॉन ही होता है, नेगेटिव मतलब इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन मतलब नेगेटिव वही है, तो इसका मतलब ये बढ़िया विद्युत का सुचालक होंगे। तो ये चीज़ें क्लियर हो गई कि हमने अम्ल ले लिया, क्षार ले लिया। अब कुछ रिएक्शन के बारे में भी आपको पढ़ना है। जैसे अगर अम्ल और क्षार आप एक इकट्ठा मिलाते हैं तो इनकी जो आप बोलते हैं इसको उदासीन अभिक्रिया बोलते हैं, उदासीनीकरण अभिक्रिया। उदासीनीकरण अभिक्रिया में एक दूसरे को क्या करते हैं, ये कैंसिल आउट कर देते हैं। तो ये रिएक्शन भी हम बात करेंगे। कुछ उदाहरण मैं आपको बता दूं, जैसे कि आप जब रात में सोते हैं तो आपके मुंह में अम्ल आ जाता है, तो सुबह आप क्या करते हैं, ब्रुश करते हैं। तो ब्रुश कैसे करते हैं, तो जो आपका टूथपेस्ट होता है उसके अंदर क्षारीय प्रकृति होती है वो, तो वो क्षार और आपके मुंह का अम्ल, तो आपके मुंह में अम्ल है तो आपने क्षार डाला मतलब ब्रश किया, तो वहाँ क्या हुआ, एक दूसरे को न्यूट्रल कर दिया, एक दूसरे को उदासीन कर दिया। या कभी ज़्यादा खाना खा लेते हैं तो हमारे आमाशय में एक अम्ल पाया जाता है एच सी एल, यही पाया जाता है एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है हमारे आमाशय में, और ये बहुत ही प्रबल अम्ल, इसके नेचर जो प्रकृति होती है प्रबल अम्ल की होती है। तो कई बार ज़्यादा खाना खा लेने की वजह से क्या होता है, या मान के चलिए कई बार हम भूखे रह जाते हैं, तो होता क्या है कि आमाशय की दीवारों से निरंतर एच सी एल का प्रवाह होता रहता है। आप खाना खाइए चाहे नहीं खाइए, आपको एच सी एल तो वहाँ पर भगवान ने एक सिस्टम दे रखा है, वहाँ एच सी एल निकलता रहता, निकलता रहता, निकलता रहता है। इसलिए कहते हैं कि बहुत ज़्यादा गैपिंग पे खाना नहीं खाना चाहिए, बहुत ज़्यादा भूखे नहीं रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आप मान के चलिए कि बहुत ज़्यादा भूखे रहेंगे, लेट खाना खाएंगे, तो एच सी एल तो निरंतर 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 प्रवाह हो रहा है, और अगर वहाँ पर मतलब आपने खाना नहीं खाया, कोई भी फूड नहीं है, तो क्या होगा, जब वहाँ पर एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का लेवल बढ़ेगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की मात्रा बढ़ेगी, तो आपके आमाशय की दीवारों को वो क्षति पहुंचा सकता है और वहाँ पर क्या हो सकता है, वहाँ एक घाव पैदा कर सकता है जिसे कैंसर के नाम से जानते हैं। अब बाहर में घाव वगैरह होता है तो उसे हम बड़े आराम से ठीक कर देते हैं, लेकिन अगर आमाशय के अंदर घाव पैदा हो जाए तो फिर उसे हम ठीक नहीं कर सकते हैं। और वही कैंसर, कैंसर मतलब क्या होता है, आपके शरीर के उन हिस्सों में रुकावट या किसी प्रकार का घाव हो जाता है जिसे आप एक्सटर्नल नहीं देख सकते हैं, ना ठीक कर सकते हैं, वो केवल और केवल जो है अंदर ही अंदर होता है, दवाइयों से ठीक किया जा सकता है। अगर आप उसमें लेट करेंगे तो और आपके मांस को, आपके स्किन को सड़ाता जाएगा, सड़ाता जाएगा और अंदर ही अंदर आपको खोखला करता जाएगा, तो वो इसी को कैंसर कहते हैं। तो ये कुछ और नहीं होता, समय पे खाना खाना चाहिए। तो ये एच सी एल होता है। तो फिर क्या होता है, हम कोई क्षार लेते हैं। क्षार लेने का मतलब होता है कि हम कुछ इस तरह से लेते हैं, कोई भी आ, जैसे आ, बेकिंग सोडा वगैरह होता है या और भी कुछ क्षार प्रकृति के होते हैं, वो लेते हैं ताकि हमारे मैग्ना मिल्क ऑफ मैग्नेशिया आता है जो हमारे जैसे ज़्यादा खाना खा लेते हैं तो भी अम्ल का निर्माण होता है, तो मिल्क ऑफ मैग्नेशिया ले लेते हैं ताकि हमारा जो है पाचन क्रिया बिल्कुल सही रहे, अम्ल के साथ क्षार का भी क्रिया होकर उसे उदासीन कर सके। तो इस तरीके से जो है अभी कोरोना वायरस के टाइम में भी डॉक्टरों ने कहा कि अगर आपके गले में भी वायरस है और आप गुनगुना गर्म पानी लेंगे तो ये वायरस जो है सीधा गले से होते हुए आपके आमाशय तक चला जाएगा और आपके आमाशय में जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है वो उस वायरस को नष्ट कर देगा। तो मैंने एक डॉक्टर से पूछा भी था कि हमारे आमाशय में जो एच सी एल यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है, हमारे पेट में जो पाया जाता है, तो क्या इतना सक्षम है कि कोरोना वायरस को भी नष्ट कर सकता है? तो उन्होंने कहा बिल्कुल सक्षम है, क्योंकि ये बहुत ही प्रबल होता है। हम पता नहीं कितनी चीज़ें खाते हैं, उन सबको ये पचाने में काम करता है। तो देखिए, आप आपके शरीर से लेकर डेली लाइफ में भी अम्ल क्षार अम्ल क्षार के बारे में हम कहीं ना कहीं चीज़ें करते रहते हैं, डील करते रहते हैं। तो ये चीज़ें मैंने आपको क्लियर कर दी कि किस तरीके से H प्लस का काम होता है, H प्लस आता है। अब देखिए, आपको लग रहा होगा कि कैसे H प्लस से काम होता है। देखिए, ये जो H प्लस है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये जो H प्लस है, यहाँ लिखता हूँ मैं, ये जो H प्लस है ये वाटर मॉलिक्यूल से अभिक्रिया करता है और ये बनाता है एच थ्री ओ प्लस। इसको हाइड्रोनियम आयन के नाम से जानते हैं, हाइड्रोनियम आयन इसको बोलते हैं, इस वाले को बोलते हैं हम लोग हाइड्रोनियम, हाइड्रोनियम आयन कहते हैं। जनरली इसको H प्लस के रूप में ही दिखाया जाता है, क्योंकि एच टू ओ तो न्यूट्रल हो गया, तो अणु हो गया ना, तो इस ये लेकिन अभिक्रिया आपके Syllabus में दिया तो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये H प्लस एच टू ओ से अभिक्रिया करके एच थ्री ओ प्लस बना देता है, हाइड्रोनियम आयन बना देता है। और इस अभिक्रिया को हम लोग वियोजन कहते हैं। अम्लों के जलीय विलयन में वियोजन मतलब जब घुलने को वियोजन शब्द के नाम से जानते हैं। तो जो ज़्यादा वियोजन होगा वो बढ़िया प्रबल अम्ल होगा और जो कम वियोजन जिसमें होगा वो दुर्बल अम्ल होगा। तो ये चीज़ें मैंने आपको क्लियर कर दिया। बाकी लिटमस के बारे में भी मैं आपको जानकारी दूंगा। ओके, तो मैं आपको बता दूं कि कुछ अम्ल ऐसे हैं जो ज़्यादा वियोजित होते हैं, वो कौन-कौन है। पहली बात तो देखिए एच सी एल है नंबर वन पे, यहाँ पर है। आ, मैं साइड में कहाँ लिखूँ, इसको मैं यहाँ पे ये मिटा देता हूँ मैं। देखिए मैं थोड़ा सा कैटेगराइज कर देता हूँ आपको। जैसे अगर बात करें एच सी एल की, तो एच सी एल बहुत ही प्रबल में पाया जाता है। मैं लिख देता हूँ प्रबल अम्ल, प्रबल अम्ल ये हो गया, एच सी एल हो गया आपका, एच बी आर हो गया आपका, हाइड्रो ये आपका हो गया हाइड्रो, हाइड्रो आयोडिक अम्ल बोलते हैं इसको, एच नहीं एच आई हाइड्रो आयोडिक अम्ल हो गया, एच बी आर हो गया आपका हाइड्रोब्रोमिक अम्ल हो गया, मैं लिख देता हूँ, ये हो गया हाइड्रोब्रोमिक अम्ल, ये हो गया आपका हाइड्रो आयोडिक अम्ल, इसके अलावा आप देखेंगे H C L O three पर फ्लो परक्लोरिक अम्ल होता है, एच सी एल थ्री हो गया, H two S O four अभी जो मैंने लिखा था H two S O four, sulphuric अम्ल। इसके अलावा आप एच एन ओ थ्री नाइट्रिक अम्ल। ये जो अम्ल होते हैं ये प्रबल यानी कि ज़्यादा वियोजन इनमें होता है, ज़्यादा H प्लस देते हैं, इसलिए ये जो मैं आपको दे रहा हूँ ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता। ये सारे के सारे जो हैं प्रबल अम्ल में आते हैं क्योंकि इनका वियोजन ज़्यादा होता है और H प्लस ज़्यादा देते हैं। जबकि कुछ अम्ल ऐसे भी हैं जो जिनका वियोजन बहुत कम होता है, जैसे अगर आ, मैं कुछ अम्लों की बात करूं, जैसे एच एफ हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल होता है, इथेनोइक अम्ल है, C H three C double O H, मैं इधर लिख देता हूँ नीचे ब्लैक पेन से लिख देता हूँ, H F C H three C double O H, S C N. इसके अलावा आप बेंजोइक अम्ल ले सकते हैं, मिथेनोइक ले सकते हैं, S C double O H ले सकते हैं। मैं लिख देता हूँ C six H five C double O H और एक ले लेता हूँ एच सी डबल ओ एच। तो ये जो एच एफ मैंने लिखा ये है हाइड्रो फ्लोरिक अम्ल, हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल, C H three C double O H, इसको एसिटिक अम्ल के नाम से भी जानते हैं, एसिटिक अम्ल इसको बोलते हैं। इसके अलावा आप एच सी एन को देख सकते हैं, हाइड्रोसायोनिक अम्ल होता है ये, हाइड्रोसायोनिक अम्ल के नाम से इसको जानते हैं। C six C six H five C double O H benzoic, benzoic अम्ल के नाम से इसको जानते हैं। इसको अगर बात करें तो ये फॉर्मिक अम्ल के नाम से जानते हैं। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि ये जो मैंने ब्लैक मार्कर से लिखा है ये सारे के सारे दुर्बल में आते हैं। क्यों दुर्बल में आते हैं? क्योंकि इनका अगर आप ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे तो ऐसे होता है, ये ऐसे ऐसे इस तरह का सिंबल आता है। फिर ये टूटते हैं H प्लस में, जलीय विलयन aqueous plus F minus aqueous, इस तरह से ब्रेक हो गया। या आप इसको ब्रेक करेंगे तो ये ऐसा ब्रेक करेगा C H three C double O minus plus H plus. तो इस तरीके से आप देखेंगे तो आपको एक चीज़ क्लियर हो जाएगी कि इनका जो ब्रेकिंग है वो इस तरीके से है जो स्लो प्रोसेस में जाता, कम देगा। लेकिन आपने एच सी एल को तोड़ा या H two S O four को सिंगल लाइन देते हैं हम लोग, ऐसे देते हैं H plus S O four two minus, H N O three H plus N O three माइनस। तो इस तरीके से ये प्रबल में आते हैं, ये दुर्बल में आते हैं। कैसे डिसीजन होता है? वियोजन के दृष्टिकोण से, क्योंकि इनमें वियोजन ज़्यादा है तो ज़्यादा मात्रा में H प्लस दे रहे हैं, इनमें वियोजन कम है तो ये कम मात्रा में H प्लस दे रहे हैं। अभी अम्लों की बात करूँ तो आपको कभी चींटी काट लेती है या कोई कीड़ा काट लेता है या मधुमक्खी काट लेती है तो उसके डंक में क्या होता है? अम्ल पाया जाता है। अम्ल पाया जाता है तो उसका जो उपचार होगा वो क्षार ही उपचार होता है। एक पौधा होता है, जंगल में पाया जाता है, और वो ऐसा पौधा होता है जिसकी पत्तियों में अम्ल की मात्रा होती है। अगर वो पत्ती आपके स्किन के किसी भाग पे टच हो जाए तो वो अम्ल आपके उस स्किन के हिस्से पर चला जाता है और आपको बहुत ही खुजली और बेचैनी होने लग जाती है। तो होता वहाँ पर क्या है कि उसके बगल में छोटे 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 डॉग पौधा होता है जो इस तरह से सूखा सूखा सा होता है। उस डॉग पौधे को पानी में आप लाएंगे तो वह हरा हरा सा हो जाता है। तो उसको वहाँ पर रगड़ते हैं क्योंकि उनमें क्या होती है, क्षार प्रकृति होता है। तो जहाँ भी अम्ल होगा वहाँ अगर क्षार से आप वहाँ पर रगड़ेंगे या कुछ करेंगे तो वो ठीक हो जाएगा। क्योंकि आ, मेरा जो घर है वो पहाड़ के बिल्कुल पास है, मतलब आप समझेंगे पहाड़ के नीचे ही मेरा गांव है। तो अक्सर गांव में, गांव से जंगल की ओर हम लोग घूमने जाते थे। तो एक बार की बात हुआ क्या <clears throat> कि दो लड़के थे, होंगे बारह तेरह साल के, हम भी उस समय छोटे थे। तो वो क्या हुआ कि वो जंगल में चले गए। जंगल में जाने के बाद क्या हुआ, गलती से उसे कुकवत के नाम से जानते हैं बिहार में, कुकवत के नाम से जानते हैं, वो उनके टच हो गया। अब ऐसा वैसा टच नहीं हुआ, पूरे स्किन में टच हो गया था। अब दोनों जो है एकदम भागे भागे से आ रहे, बाप रे बाय, माय रे माय, पूरा पूरा खुजली करते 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 आ रहे हैं। तो उसके कई बार कहते हैं लोहा रगड़ना चाहिए, क्योंकि लोहा जो है ऑक्सीजन से रिएक्शन करके आयरन ऑक्साइड बनाता है और उसकी जो परत होती है वो क्षारीय नेचर की। जितने भी धातु हैं, जितने भी धातु हैं और उनके ऊपर जो परत होता है, जैसे लोहे के ऊपर जो जंग का परत है या एल्युमिनियम के ऊपर जो परत है, वो क्षार नेचर का होता है। तो कहते हैं छोटा हिस्सा तो लोहा कर लो, कई बार लोग गोबर का भी उपचार कर देते हैं। तो जनरली ये होता है कि बेस्ट तरीका है कि साबुन से अच्छे से रगड़ के नहाया जाए, क्योंकि साबुन में किसकी मात्रा होती है, क्षार की मात्रा होती है, तो वो काम कर सकता है। तो हम लोग भी जंगल वगैरह अभी भी कई बार जाते हैं, शौक घूमते हैं, तो वहाँ पर क्या है कि बड़ा ध्यान देखना पड़ता है कि वो जो पत्ता है सेम के पत्ते जैसा होता है। तो ये जो अम्ल है ये आम लाइफ में प्रकृति में भी दिया गया है, तो उसके बारे में मैंने आपको बता दिया कि कौन सा अम्ल किस तरीके से कैसे होता है। तो ये चीज़ें क्लियर हो गई आपको। अब थोड़ा सा मैं देख लेता हूँ। देखिए एक रिएक्शन इन्होंने दिया है और रिएक्शन में इनका कहना है कि जब आप सल्फ्यूरिक अम्ल लेते हैं और कोई धातु लेते हैं तो वहाँ पर जो है आ, ओके, उससे पहले मैं एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ आपको, एक तनु और सांद्रित, क्योंकि ये आपको क्लियर करवाना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, हमने प्रबल अम्ल और दुर्बल अम्ल के बारे में तो जान लिया कि ये है प्रबल अम्ल और ये है दुर्बल अम्ल। ये क्या है, दुर्बल अम्ल है। अब मैं आपको बताता हूँ, एक दो शब्द और बताता हूँ, इसे मिटा देता हूँ अभी क्षार वाले को।
दो शब्द और बता देता हूं, वो एक होता है तनु अम्ल और एक होता है सांद्रित अम्ल। देखिए समझिएगा इसको, तनु मतलब पतला होता है, तनु मतलब पतला होता है, सांद्रित मतलब गाढ़ा होता है। तो मान के चलिए कि कोई एसिड जो तेजाब, तेजाब जो बोलते हैं, एसिड तेजाब बेचने आता है, तो जो अम्ल होता है अगर वो प्योर होगा, मतलब बहुत कम मात्रा उसमें होगा, इतना कि केवल जलीय उसको लिक्विड फॉर्म में बनाया जाए, तो उसको बोलेंगे सांद्रित अम्ल, यानी केवल अम्ल की मात्रा ज़्यादा है, पानी की मात्रा बहुत कम है। लेकिन जब उसमें पानी मिलाते जाएंगे, मिलाते जाएंगे, मिलाते जाएंगे तो वो तनु होता चला जाएगा, यानी अम्ल की स-, अम्ल की मात्रा घटते चली जाएगी और पानी की मात्रा बढ़ते चली जाएगी। तो जो तेजाब कहते हैं आप, जो वो सांद्रित अम्ल होता है, इतना मतलब हार्ड होता है। ये जो आप ले लेते हैं एच, ये क्या एच सी एल ले लीजिए या H two S O four लीजिए, एच एन ओ थ्री लीजिए, ये तीनों कुछ इस तरीके के अम्ल होते हैं कि अगर इनमें पानी की मात्रा कम हो, ये प्योर फॉर्म में अगर अम्ल में हो, तो अगर फर्श पे गिराएंगे तो फर्श वहाँ जल जाएगा, और अगर किसी के शरीर पे फेंक दिया जाए, जो कहते हैं तेजाब फेंक दिया, तो पूरा स्किन गला देता है। तो यही होता है कि उसके अंदर फिर हम पानी मिलाना शुरू कर देते हैं। जब हम पानी मिलाना शुरू कर देते हैं, देखिए तनु का मतलब मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, तनु का मतलब होता है पतला और सांद्रित का मतलब होता है गाढ़ा। तो अगर आपको सांद्रित से तनु में बदलना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, प्लस पानी मिलाना पड़ेगा, क्योंकि जब आप सांद्रित में पानी मिलाएंगे तभी वो तनु में बदलेगा। तो हमेशा बोला जाएगा तनु अम्ल, सांद्रित अम्ल, तनु अम्ल, सांद्रित अम्ल। तो ये जो तनु वाला वर्ड आएगा, तनु वाला शब्द आएगा, इसको आप थोड़ा सा समझेंगे कि तनु का मतलब होगा कि हमने सांद्रित से ही तनु का निर्माण किया है। एक एक्सपेरिमेंट ये कर रहे हैं, एक्सपेरिमेंट में आ, ये बता रहे हैं कि जब हम किसी भी धातु को, चलिए हम रसायन वाला जो है रिएक्शन अभिक्रिया वाला अगले पार्ट में जान लेंगे, अभी एक इंडिकेटर वाला जान लेते हैं जो इंडिकेटर बचा हुआ है, ठीक है। तो हमने इतनी चीज़ें बता दी। अब मैं बताता हूँ कि कैसे सांकेतिक रूप से हम पता कर सकते हैं कौन अम्ल है और कौन क्षार है। उस सांकेतिक रूप में उसका सबसे पहला जो संकेतिक है वो है पहला लिटमस पेपर। वैसे तो और भी है जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन लिटमस पेपर नंबर वन पर है। लिटमस पेपर क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। देखिए जो अम्ल होता है, ट्रिक मैं बताता हूँ, अनिल, अनिल का मतलब लिटमस पेपर दो तरह का होता है, एक होता है लाल और एक होता है नीला। एक होता है लाल लिटमस पेपर और एक होता है नीला लिटमस पेपर, ठीक। तो जो अम्ल होता है अनिल, ये ट्रिक आप याद रखना, अनिल, अ से अम्ल, नी से नीला, ल से लाल। तो यानी जो अम्ल है वो नीला लिटमस को लाल में बदलता है। कैसे बनाते हैं? और क्षार इसका उल्टा है, क्षार क्या करता है, क्षार क्या करता है, लाल को नीला में कन्वर्ट करता है, इसको बोलते हैं छालनी।
छालनी, ल से लाल, नी से नीला, अच्छा से क्षार, तो ये छालनी का हो गया, ये अनिल हो गया। तो मैं बताता हूँ लिटमस पेपर क्या होता है। देखिए आपको क्या करना है, घर पे एक मोटा सा पेपर लेना है, आप नॉर्मल सा कोई भी पेपर ले सकते हैं, व्हाइट कलर का आप लीजिएगा। और लाल लिटमस बनाना बहुत आसान है। गुलाब की पंखुड़ियाँ होती है, गुलाब का जो फूल होता है उसको लाल गुलाब को लाना है, उस पर रगड़ना है, ऐसे करके रगड़ना है। तो जब आप रगड़ेंगे तो लाल कलर का हो जाएगा। तो लाल कलर का हो गया, यानी आपका लाल लिटमस बनके तैयार हो गया। ये चीज़ मैंने सातवीं क्लास में एक चैप्टर है यही अम्ल क्षार के बारे में, तो मैंने घर पे करके देखा था, मुझे आज तक याद है। आप भी अपने घर में ज़रूर कीजिएगा। तो लाल कलर का मैंने लिटमस ले लिया और लाल कलर के लिटमस पे हमने क्या किया कि लाल कलर का लिटमस हमने बना लिया। अब क्या कहता है कि जो क्षार है, देखिए अम्ल लाल वाले पे काम नहीं करेगा, अम्ल नीले वाले पे काम करेगा। लाल वाले पे कौन काम करेगा? क्षार काम करेगा। यानी क्षार लाल लिटमस को नीले में बदल देता है। तो आप क्षार के में देखिए, या तो साबुन का फेन ले लीजिए, तो आप साबुन का फेन आपको लेना है उंगली पे ऐसे करके और वहाँ पर ऐसे टच करके देखना है। जैसे आप टच करके ऐसे देखेंगे ना यहाँ पे, तो उसका कलर करेंगे, अरे ददाई का हो गया, तो नीला हो गया एकदम से। अभी तो लाल था, जादू हो गया, अब वो नीला हो जाएगा। यानी जैसे ही आपने क्षार वहाँ पर टच करवाया, वो लाल से नीला हो गया। अब आपके पास कौन सा लिटमस पेपर है? नीला लिटमस पेपर है। अब वापस आपको लाल करना है तो आपको अम्ल लेना पड़ेगा, क्योंकि अम्ल नीला को लाल करता है। तो आप क्या करेंगे, आप एक काम करेंगे, जैसे नींबू का रस हो गया या कोई सिरका वगैरह हो गया, थोड़ा सा ऐसे मिलाएंगे ना यहाँ पर ऐसे करके, तो वापस आप देखेंगे वो लाल हो जाएगा। तो यही लिटमस पेपर होता है जो बताता है आपको किस तरीके से कलर बदलने पर ये होता है। इसके अलावा कुछ और भी सांकेतिक हैं जो सार्वत्रिक सांकेतिक के नाम से भी कुछ जानते हैं, जो आपको बताते हैं अम्ल क्षार के लवण के बारे में बताते हैं। अच्छा, इतना छोड़िए, आपके घर में भी होता है। आप कहेंगे सर मेरे हमारे घर में क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं कि आपके घर में क्या होता है। देखिएगा कि जो आपके घर में प्याज होता है, आपके घर में हल्दी होता है, ये सब के सब जो होते हैं ये एक तरह से बताते हैं अम्ल और क्षार के बारे में। तो कैसे बताते हैं एक बार मैं आपको बताता हूँ। बस एक चार्ट ये मिल जाए कि आपके Syllabus में जो है ये कहाँ पर है, एक बार देख लेता हूँ मैं, क्योंकि देखिए मैं आपके Syllabus से चलना चाहता हूँ ताकि आपको किसी प्रकार की दिक्कत ना हो, कोई समस्या ना हो। ये देखिए ये वाला मिल गया। ये एक लिटमस पेपर होता है और एक फिनोफ्थलीन होता है, एक मिथाइल ऑरेंज होता है। तो लिटमस पेपर तो आपको मैंने क्लियर कर दिया। फिनोफ्थलीन क्या करता है कि अगर फिनोफ्थलीन होगा तो अम्लीय विलयन का जो रंग है उसमें कोई बदलाव नहीं करेगा, लेकिन अगर क्षारीय विलयन होगा तो उसको गुलाबी कर देगा, यानी पिंक कलर कर देगा। मैं क्या बता रहा हूँ, फिनोफ्थलीन आप लेंगे तो अम्ल के विलयन में, यानी अम्ल जब आप उसमें मिलाएंगे कोई प्रभाव नहीं आएगा, मतलब समझेंगे ये अम्ल है। और वही जब क्षार होगा तो वो कलर कैसा हो जाएगा फिनोफ्थलीन का, वो कलर हो जाएगा गुलाबी। तो देखिए दो सीसी हमारे पास है, एक अम्ल है एक क्षार है। तो अगर हमें पता करना है फिनोफ्थलीन के जरिए, तो अम्ल के साथ करेंगे तो कोई कलर नहीं आएगा, जैसा कलर है वैसा ही रहेगा, मतलब समझेंगे ये अम्ल है। और जहाँ गुलाबी आ गया इसका मतलब वो क्षार है। दूसरा मिथाइल ऑरेंज होता है। मिथाइल ऑरेंज क्या करता है, तो मिथाइल ऑरेंज जो है लाल वाले में लाल ही रखता है और क्षारीय विलयन में पीला रंग देता है, पीला दे देता है। तो विशेष रूप से आप देखेंगे कि जो फिनोफ्थलीन है और आपका जो मिथाइल ऑरेंज है, तो फिनोफ्थलीन क्षारीय विलयन में गुलाबी रंग देता है और मिथाइल ऑरेंज जो है पीला रंग देता है। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखेंगे। बाकी लिटमस का ट्रिक वगैरह मैंने बता दिया है कि लिटमस किस तरह से होता है। कुछ और भी सांकेतिक है, जैसे मान के चलिए कि आ, कहीं हल्दी लग जाता है, तो हल्दी कपड़े में लग जाने के बाद जब उसको हम धोने के लिए जाते हैं तो वहाँ लाल लाल हो जाता है। या आप अभी इसी वक्त वीडियो को पॉज करके एक एक्सपेरिमेंट कीजिए, आप जाइए किचन में एक कांच का गिलास ले लीजिए आप, या जो भी गिलास आप एक्स वाई जेड कांच का लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। कांच का गिलास लीजिए, आधा गिलास पानी भर दीजिए उसमें, और उसमें आप एक काम कीजिए, सर्फ को घोल लीजिए, ठीक है, उसमें आप सर्फ को घोल लीजिए। तो जब आप सर्फ को घोल लेते हैं, यानी सर्फ में कैसा होता है, क्षार पाया जाता है, कड़वा होता है ना, सर्फ में क्षार पाया जाता है। अब आपको क्या करना है कि हल्दी लेना है, थोड़ा सा एक चुटकी हल्दी को उसमें मिला देना, आधा चम्मच से भी कम हल्दी को मिला देना। आप देखेंगे कि जो पहले आम का जूस था वो अब कैसा बन गया है, वो बन गया है अनार का जूस बन गया है। तो इस तरीके से आप देखेंगे जो हल्दी होता है आपका वो भी सांकेतिक रूप में है कि मतलब आप देखेंगे हल्दी जो है वो कलर कैसा बदल दे रहा है, पहले पीला था और पीले से कैसा हो गया, लाल हो गया, तो कलर बदल गया। या अभी जब प्याज वगैरह आप काटते हैं तो प्याज की जो दुर्गंध होती है उसको ख़त्म करने के लिए आप अम्ल का प्रयोग नहीं करते हैं। अगर हमारे हाथों में प्याज की बदबू आ रही है तो मैं नींबू थोड़ी लूँगा, तो नींबू से तो भागेगा नहीं क्योंकि उसमें अम्ल होता है। मुझे साबुन लगाना पड़ेगा, मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे कोई क्षार का प्रयोग करना पड़ेगा ताकि उसका दुर्गंध उसके बदबू को हटाया जा सके। तो इस तरीके से कुछ घरेलू चीज़ें भी है। तो इस तरह से हमने सीखा, अम्लों के बारे में सीखा, हमने क्षारकों के बारे में सीखा। इसके अलावा जो है हमने ये भी तनु अम्ल क्या होता है, सांद्रित अम्ल क्या होता है, प्रबल अम्ल क्या होता है, दुर्बल अम्ल क्या होता है, और कुछ इंडिकेटर इन संकेतों के बारे में सीखा। अगले पार्ट में हम सीखेंगे रासायनिक अभिक्रियाओं के बारे में कि अम्ल जब धातु से अभिक्रिया करेगा तो क्या होगा, जब अधातु से अभिक्रिया करेगा कि नहीं करेगा, या किन के साथ करेगा, कैसे करेगा, तमाम चीज़ें जो है, जो रिएक्शन वाला पार्ट है वो हम अगले पार्ट में सीखेंगे। इसके अलावा फिर जब लवण का एक पार्ट होगा, अगर उसमें थोड़ा समय बच गया तो उसी पार्ट में क्लियर कर दूंगा, अदरवाइज मैं तीसरे पार्ट में जाऊंगा, कोशिश करूंगा अगले पार्ट में क्लियर कर दूं। लवण में से आप जो नमक खाते हैं N A C L, sodium chloride, इसके अलावा बहुत सारे जैसा साबुन होता है आपका, जो डिटर्जेंट पाउडर होता है आपका, बेकिंग सोडा होता है आपका, ये सारे भी लवण में आते हैं। तो इनके बारे में भी हम एक एक करके जानकारी लेंगे, इनके बारे में पढ़ेंगे। तो मिलते हैं अगले पार्ट में, बने रहिए हमारे साथ और दमदार पढ़ाई जोशीले अंदाज में करते रहिए, क्योंकि मेरा मानना है मुरझाया हुआ व्यक्ति कभी भी जीवन में सफल नहीं हो सकता है। हमेशा ब्रेन को फ्रेश रखिए, और मैं हमसे बताऊं, अपने दिमाग की, जैसे देखिए गर्दन के नीचे वाले हिस्से को खाना पीना मजबूत देते हैं, स्ट्रांग होता है, तो दिमाग के ऊपर वाले हिस्से को भी आपको अच्छा ही देना है। अच्छा देने का मतलब आपके Syllabus में पढ़ना है तो पढ़िए। इसके अलावा आप स्मार्टफोन चलाते हैं, मुझे पता है, सोशल मीडिया से आप कनेक्ट रहते हैं, नेगेटिव चीज़ों से दूर रहिए। कोई भी ऐसी चीज़ें अपने ब्रेन में आंखों के जरिए नहीं देखिए, ना सुनिए, जिससे आपका ब्रेन डिस्टर्ब हो सके। तो देखिए एक छोटी सी हैबिट, आपने बच्चे को देखा होगा, चार साल वाले बच्चे को देखा होगा, उसको कभी टेंशन नहीं होता, बड़ा ही खुश होता है, बहुत ही बिंदास होता है वो। आठ साल के बच्चे को, आपकी भी जब उम्र सात आठ साल रही होगी, बड़े ही बिंदास होते थे, आपको कोई टेंशन नहीं होता था। लेकिन जैसे जैसे आप बड़े होते चले गए, जैसे जैसे बाहरी चीज़ें, नेगेटिविटी, बहुत सारी चीज़ें, डर आपके अंदर आता चला गया, तो वही आपका असफलता का कारण बन गया। तो मैं कई बार अपना खाना खाते हुए भी मैं कार्टून की स्टोरी देखता हूँ, मोटू पतलू, छोटा भीम। बचपन में कभी मैंने नहीं देखता था, गांव में रहता था, वहाँ तो केबल या डिश टीवी भी नहीं होती थी, लेकिन अब जाके मैंने देखना शुरू किया। क्यों देखना शुरू किया? मुझे पता है कि जब भी आप कार्टून देखते हैं या कोई बच्चों वाली एक्टिविटी में शामिल थोड़ी देर के लिए अपने दिमाग को करते हैं, तो आपका दिमाग टेंशन फ्री होता है, आपकी मेमोरी शार्प होती है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप कार्टून देखना शुरू करो, आप वही चीज़ देखो जो आपके लिए अच्छा लगता है, आप खुश, आप चाहो कॉमेडी मूवीज़ देख लो, बहुत सारे सीन ऐसे होते हैं या शॉर्ट मूवीज होते हैं जो आप देखो, बट मेरा कहना है कि मतलब दिमाग में कोई भी आलतू फालतू कूड़ा कचरा मत डालना जिससे आपके पढ़ाई में डिस्टर्बेंस हो। विजन एकदम क्लियर होना चाहिए आपका। गाड़ी का वाइपर जो होता है ऐसे ऐसे होता है, पानी को हटाता रहता है। अब हम गाड़ी चला रहे हैं, वाइपर इधर हुआ तो हम मुंडी इधर कर दिए, वाइपर इधर हुआ मुंडी इधर कर दिए, तो एक्सीडेंट हो जाएगा। आपको सीधा सड़क दिखाई देना चाहिए और सीधे सड़क पर कैसे ड्राइव करना वो दिखाई देना चाहिए। आपका पेपर अक्टूबर में है या अप्रैल में है, जिस सेशन के भी आप विद्यार्थी हैं, आपका फोकस ये होना चाहिए कि जो मेरा पेपर आने वाला है उस पेपर में आज की वीडियो में जो मैंने सीखा है उसमें मैंने क्या कुछ नया सीखा है। आपको तुरंत बुक खोल के देखना चाहिए, कुछ चीज़ें नोट्स खुद से बनाने की कोशिश करनी चाहिए, उनके क्वेश्चंस प्रश्न उत्तर को बनाने की कोशिश करना चाहिए। अगर लगातार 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 ये चीज़ें आप कर देंगे मेरे भाई, तो मुझे नहीं लगता कि आपको रटना पड़ेगा। देखिए सीरियस विद्यार्थी जो सीरियस जो होता है सिंसियर बनिए, सीरियस मत बनिए। सीरियस विद्यार्थी क्या होता है, वो दिन रात पढ़ेगा। कब? पेपर के एक महीने पहले, एकदम रात के दो दो उल्लू की तरह जाग जाग के पढ़ेगा, पूरा पढ़ेगा, एकदम दिखाएगा कि हम बहुत पढ़ाकू हैं। उसको सीरियस विद्यार्थी कहते हैं। और सीरियस विद्यार्थी हमेशा एवरेज नंबर लाता है, कभी भी टॉप नंबर नहीं लाता है। टॉपर वही होता है जो सिंसियर होता है, यानी उसके पास तीन महीने का समय है, चार महीने का समय है, तो सही वे में थोड़ा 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 कर कर के कर कर के चीज़ों को बनाता है। आपका शरीर एक बार में नहीं बन जाता है, आपको अपना शरीर बनाने के लिए भी साल दो साल का समय लगता है। उसमें आप खाना खाते हैं, ऐसा नहीं है कि आप एक हफ्ता खाना एक दिन में खा लेंगे तो अनपच हो जाएगा, तो पचेगा भी नहीं। आप मुझे बताइए, जितनी चीज़ें बताई गई है ये तो एक चैप्टर की एक कहानी है, और अभी और भी चीज़ें इस चैप्टर में बाकी है। और ऐसे करके एस एस टी होता है, मैथमेटिक्स होता है, हिंदी होता है, इंग्लिश होता है, इतने सारे विषयों को आप एक दो महीना पहले कैसे हैंडल कर सकते हैं? आप तो बिल्कुल अपने दिमाग को हैंग कर देंगे। और फिर क्या होगा, पढ़ के जाएंगे खिचड़ी और करके आएंगे मिचड़ी।
हैं, वहाँ पर जाएंगे कुछ ना कुछ गलती करके आ जाएंगे। इसलिए शार्प रहिए, एकदम शार्प रहिए, पहले से पढ़ते चलिए, हिसाब किताब दिमाग में लगाते चलिए। आपको कोई सवाल पूछना है, कोई डाउट पूछना है, कमेंट बॉक्स में जाइए ना, नीचे जाके बताइए कि सर मुझे ये चीज़ें नहीं समझ में आई है। मैं आपसे कॉन्टैक्ट नंबर मेरा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर नहीं है तो आप संपर्क करने की कोशिश तो कीजिए, क्यों नहीं होगा। मैं नंबर हमेशा बताता हूँ आपका 9643480201, आप पीछे करके सुन लेना नंबर। तो ये नंबर पे आप WhatsApp करके पूछिए, मैं डाउट आपको क्लियर करूंगा। तो जिस उद्देश्य से, से मैं ये यूट्यूब पर आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ या जो आप वीडियो देख रहे हो, हम दोनों का एक ही उद्देश्य है, आपके एग्जाम में आपका परफॉर्मेंस अच्छा होना है, नंबर अच्छा ना लाना है। इसीलिए हम भी मेहनत कर रहे हैं और इसीलिए आपको भी मेहनत करना है। तो मिलते हैं अगले पार्ट में। जय हिंद, जय भारत।